Good morning everyone, welcome back to our channel. मेरे पूरे कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और खूब खुश रहो। हर दिन की तरह आज भी यही मेरा Abhilasha है। दिवाली के काम की थकान बहुत ज़्यादा हो रही है ना। अभी मैंने कुछ दिनों पहले आपके साथ शेयर किए हैं लगातार रिव्यूज़ वीडियो, जिसमें कि न्यूट्री ब्लेंडर है और स्टेनलेस स्टील कुकवेयर है, कास्ट आयरन कुकवेयर है। तो बहुत से लोगों को शॉपिंग करनी थी तो उनके रिक्वेस्ट है, तो मैंने सोचा पहले वो वाले वीडियोस पूरे कर दूं क्योंकि फर्स्ट फेस्टिवल का टाइम है और शॉपिंग का टाइम है, दिवाली शॉपिंग करनी है। तो रिव्यूज़ वीडियोस मैंने कंप्लीट कर दिए हैं, जो भी मैं कर सकती थी, जिनको मैं यूज़ करती हूँ वो वीडियोज़ आपने ज़रूर देखे होंगे। नहीं देखे हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। आज हो रही है दिवाली के नाश्ते की थोड़ी सी तैयारी और lunch के लिए बनेगा क्या, चलो शुरू करते हैं आज का व्लॉग।
कुछ दिनों पहले मैंने सौंफ, जीरा, अजवाइन का चूरन बनाया था, आपके साथ शेयर किया था। वो चूरन ख़त्म हो गया है तो मैं आज फिर से वो चूरन बना रही हूँ। वन फोर्थ कप लेंगे सौंफ, वन फोर्थ कप लेंगे अजवाइन और वन फोर्थ कप लेंगे जीरा। जीरा, सौंफ और अजवाइन तीनों ही बराबर लेंगे, जिस भी बर्तन से आप नापते हो, और इनको ड्राई रोस्ट करेंगे तीनों को। इसमें आप सफ़ेद तिल या फिर अलसी भी मिक्स कर सकते हैं यदि आपको खड़ा mukhwas जैसा खाना है। क्योंकि मुझे पाउडर बनाना है इसलिए मैंने सिर्फ ये तीन चीज़ें ही ड्राई रोस्ट कर ली हैं। अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है। अब इसमें डालेंगे हींग थोड़ी सी और काला नमक स्वाद के लिए। तो नमक जितना आपको डालना है अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। गरम पैन है तो हींग डालने से वो हींग भी भुन जाती है और बहुत अच्छी खुशबू आती है। इसको ठंडा होने देंगे, गैस बंद है। ठंडा होने के बाद उसका पाउडर बनाएंगे। ये हाफ कप मसूर की दाल, बिना छिलके वाली मसूर दाल है। ये मैंने रात में भिगोई थी क्योंकि आज मुझे इसकी सब्ज़ी बनानी है। ये हाफ कप भीगी हुई मसूर दाल, इसमें एक टुकड़ा अदरक है, दो हरी मिर्ची हैं, एक चम्मच जीरा है और सबको डाल करके इसको पीस लेंगे। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो बिना पानी डाले ही ये मसूर की दाल अच्छे से पीस चुकी है। हल्की सी दरदरी सी भी रही तो भी अच्छा है, बस गाढ़ी सी रहे क्योंकि जब हम पकौड़े बनाएंगे तो वो गोल शेप में रहेंगे। अगर दाल गीली हो जाएगी तो वो फ्लैट हो जाते हैं। इसमें डालिए हींग और साथ में डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, चुटकी भर हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा सा आएगा और मिक्स कर देंगे। बाकी के मसाले हम ग्रेवी में डालेंगे इसलिए हमने ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डाला है। अदरक, हरी मिर्ची, जीरा पीसते वक्त डाला है और अभी डाला है हल्दी, नमक और हींग। हींग की खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अच्छे से फेंट के दाल को साइड में रख लिया।
अब लिया है प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची, इनका हम पेस्ट बनाएँगे। ग्रेवी कितनी चाहिए सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से आप प्याज ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने यहाँ बड़े साइज़ की एक प्याज, दो तीन कली लहसुन की, हरी मिर्ची दो और एक टुकड़ा अदरक पीस लिया। टमाटर की भी प्यूरी बना ली है। हरा धनिया काट करके साइड में रख लिया है। तब तक ये ठंडा हो गया, सौंफ, जीरा और अजवाइन वाला पाउडर mukhwas और इसको ग्राइंडर जार में डाल करके पाउडर बना लिया है। इसको ऐसे खड़ा भी खाते हैं भूनने के बाद। मैं हमेशा बनाती थी mukhwas, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं काफ़ी दिनों से पीस के रखती हूँ। इसको पाउडर बनाने के बाद किसी भी ड्राई जार में आप भर के रख लो और इसी ग्लास कंटेनर में भर के रखा था मैंने लास्ट टाइम भी, ख़त्म हो गया था तो धुल के रखा था और इसमें वापस से भर लिया है। इसे आप एक चम्मच ले करके इस चूरन को ऐसे खा भी सकते हैं और फिर ऊपर से पानी पी लो या फिर गुनगुने पानी में डाल करके इसको मिक्स कर लो, पी लो। इसमें लेमन जूस भी डाल सकते हैं और ज़्यादा टेस्टी लगता है। बस पाउडर बना करके आप किसी भी ड्राई कंटेनर में भर के रख लो, महीने पंद्रह दिन स्टोर कर सकते हैं या बीच-बीच में भी आप जल्दी से फ्रेश बना सकते हैं। तो बस ये बन गया और इसे रखा साइड में। ये अच्छा लगता है और हेल्दी होता है ये पीने के लिए। और अब चलो करते हैं चकली के आटे की तैयारी। यहाँ पर एक कप लेंगे, पैन में पानी डालेंगे किसी भी कढ़ाई में या पैन में। अब हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और अजवाइन क्रश करके डालेंगे। हींग डालेंगे, नमक स्वाद के अनुसार डाला है और सफ़ेद तिल डाला है एक बड़ा चम्मच। अच्छे से उबाल आने लगी है पानी में। एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है। ये एक कप लेंगे भांजनी का पाउडर, जो चकली होती है भांजनी वाली चकली बनाएँगे हम। ये कई सारे अनाज भून करके फिर पीस करके रखा हुआ है और इसे जितना आपको बनाना है उस टाइम पे आप इस पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम पानी में डालकर मिक्स करेंगे। इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। ये पाउडर जैसे बना के रख लो फेस्टिवल टाइम पे, आपको इकट्ठा बहुत सारी नहीं बनाना है तो जो थोड़ा-थोड़ा सा आप पाउडर ले करके उसको मिक्स करके इस तरीके से बना सकते हो। जैसे एक कप दो कप का, फिर बीच में ख़त्म हो गई तो फिर बना लो, क्योंकि इकट्ठा अगर चकली बना लो महीने भर के लिए तो टेस्ट ख़राब हो जाता है ना। ये फेस्टिवल के बाद ख़त्म हो गई फिर बना लो। तो इस तरीके से पानी में मिक्स करके इसको ढक करके साइड में रख देंगे। थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना तब इसको अच्छे से मिक्स करके गूँथ लेंगे। ये परफेक्ट नाप रहता है। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने रखा है और ये जो दाल हमने सबसे पहले पीसी थी, फेंट करके रखी थी, इसके हम मीडियम साइज़ की बॉल्स छोटे-छोटे से पकौड़े बनाएँगे। बहुत बड़े-बड़े से नहीं और बहुत छोटे मंगौड़ियों जैसे भी नहीं, ऐसे फूल जाते हैं ये और तेल के ऊपर आ जाएँगे, तैरने लग जाएँगे। अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं, बाहर से एकदम करारे हैं। ये जो पकौड़े हैं इसमें अगर आप बारीक प्याज काट करके डाल देते हैं तो ये आप snacks की तरह चटनी के साथ खा सकते हैं। मैंने अभी बनाया था कुछ दिनों पहले, शायद रेसिपी शेयर की थी।
तो मसूर की दाल के, जैसे मूंग दाल के हम लोग हमेशा बनाते हैं ना, चने की दाल के, मूंग की दाल के, वैसे ही ये मसूर दाल के पकौड़े बनते हैं। प्याज वाले बहुत अच्छे लगते हैं, उसमें हरी मिर्ची, हरा धनिया, प्याज डालो, अंदर से एकदम सॉफ्ट से रहते हैं, बाहर से करारे। अब हमने कढ़ाई में सरसों का तेल गरम किया, एक चम्मच जीरा, हींग और प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट डाल करके पहले अच्छे से मिक्स करके भून लिया है। जब प्याज हल्की सी भुन चुकी है, फिर डाला है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, Homemade गरम मसाला और साथ में कसूरी मेथी। इन सभी मसालों को प्याज के साथ मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेंगे। इतना अच्छे से धीमी आंच में इसको भूने लगातार। फिर इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी और इसी के साथ डाल देंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे, पक जाएगा और जो मसाला है वो अच्छा जल्दी भुन जाएगा और यानी ऑयल सेपरेट सा होने लग जाए, तभी हमें इसको धीमी आंच में भूनना है। ये है अगारो की Honey Comb kadai with stainless steel lid और इसके साथ जो लिड दी गई है इसको मैंने ढक दिया है और आंच धीमी कर दी है और धीमी आंच में मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। बस तेल एकदम जैसे सेपरेट सा हो गया है। मसाला अच्छा भुनने के बाद इसमें डालेंगे पानी। ग्रेवी कितनी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप पानी डालो, क्योंकि जैसे ही हम ये उबलते हुए पानी में डालेंगे ये पकौड़े, और पकौड़े जब पानी सोख कर लेते हैं तो फिर ग्रेवी एकदम गाढ़ी सी हो जाती है। तो इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ही रख के नॉर्मल जो सब्जी होती है, ये जो भी दाल के पकौड़े होते हैं ना, मूंग के, चने के या मसूर के, ये पानी सोख कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने छोटे कुकर में चावल धुल करके नमक, पानी और घी डाल करके कुकर बंद करके साइड में रखा और यहाँ पर ढक करके रखी थी सब्जी और सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। गैस बंद करने के बाद डाला है कटा हुआ हरा धनिया पत्ता और इसे मिक्स कर देंगे। मसूर की दाल की ये सब्जी इतनी टेस्टी लगती है। हमारे घर मूंग दाल के मंगोड़े की सब्जी बहुत बनती है, चने की दाल के भी हम लोग सेम ऐसे ही बनाते हैं और मसूर की दाल के बनाते हैं। पकौड़े भी खा सकते हो और आप बाद में सब्जी भी बना लेते हो। अब ये जो हमने ढक के रखी थी चकली का आटा, इसको अच्छे से मिक्स करना है। हल्का ठंडा हो गया है, बढ़िया है। कई बार जल्दी जल्दी करो तो बहुत गर्म रहता है। लास्ट टाइम मुझे याद है हाथ जलने लग रहे थे। अब इसको अच्छे से मल लिया है और आधा हिस्सा कर लिया है और ढक करके ही आटे को रखना। चकली मेकर में हमने स्टार वाली प्लेट लगा दी है और ये जो आटा हमने अच्छे से मल दिया है, इसमें घी या तेल जो भी आप अप्लाई करना चाहो साइड में ऐसे हाथों में लगा के रोल कर लो। फिर इसे डालो चकली मेकर पे, प्लेट में या फिर कोई ऐसी प्लास्टिक है, कई सारी चीज़ों में आप बना सकते हो जिनको आप उठा सको हाथों से ऐसे पकड़ के, फिर चकली टूटती भी नहीं है। और इस तरीके से चकली मोल्ड से चकली का शेप बना करके रोल करके गरम तेल में डाल देंगे। जैसे अभी जब हमने ये चकली डाली है तो तेल गरम है तेज़, फिर आँच धीमी कर दो और जब वो एक साइड से अच्छी सी करारी सी हो जाए तभी पलटना। अगर सॉफ्ट हुई पलट दो तो फिर वो टूट जाती है। पूरी इकट्ठा बना के नहीं रखना चकली के लिए, थोड़ी थोड़े बैचेस में बने और जितनी देर फ्राई हो रही है फिर रुक जाओ। वो चकली मेकर में रखा है डो, बाकी का ढक के रखना। जब एक बैच हमारा पूरा रेडी हो जाए फिर आंच धीमी करके और फिर इसको वापस से बना लो। फिर ऐसे चार चार पाँच पाँच छः छः ऐसे बनाते जाओ, क्योंकि अगर आपने बना के रख ली और फिर दूसरा बैच बन रहा है तो वो टूट जाती है हवा से सूख करके। अभी एक मैं पलट रही थी ना जब, तो थोड़ी गीली थी, इस वजह से वो हाफ से थोड़ा सा क्रैक हुआ था। फिर मैंने गीले में नहीं पलटा एक बार भी, फिर सारी की सारी सही बन रही थी। बस जैसे ही वो गरम एक साइड से सिक जाए ना, थोड़ी सी हार्ड हो जाती है सिकने से, फ्राई हुई, फिर आप पलट दो। और इस तरीके से एक लंबी धार से निकलता जाता है ना, फिर मुझे ऐसे लंबा बना के फिर फोल्ड करने में ज़्यादा इजी लगती है चकली। तो फिर मैंने बाकी की वैसे ही किया, एक लंबी सी पहले हाथ ऊंचाई पकड़ लो, जैसे लंबी सी गिर रही है फिर नीचे से फोल्ड करते जाओ। दो लोग होते हैं ना तो और भी मज़ा आता है, दूसरा कोई है तो नीचे से रोल करते जाओ, जितनी बड़ी चाहिए फिर कट कर लो, फिर उसको ऐसे साइड लास्ट वाला चिपका दो, ऐसे बगल में प्रेस कर दो तो वो ज्वाइंट हो जाता है। तो इस तरीके से छोटे छोटे बैचेस में ही ये सारी की सारी चकली तैयार हो गई। बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। दाल चावल रहती हैं भुनी हुई चकली। मैं कई सारी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ यार, चावल की, मूंग की और इसकी उसकी लॉन्ग प्रोसेस रहता है। पहले उनको धो लो अनाज को, फिर पूरा भूनो और फिर चक्की में पीसो। तो मैंने सोचा कि इस बार अभी ये बनाते हैं थोड़ी सी, अभी दिवाली के एक बार पहले और बनानी होंगी <laughs> और दिवाली के बाद भी बनेंगे। ऐसे थोड़ा थोड़ा सा रहता है ना तो ज़ोर नहीं पड़ता। कल सोच रही हूँ मठरी बना लूँ और सेव बना लूँगी, क्योंकि नमकीन बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं ना, मीठा थोड़ा कम ही खाना चाहते हैं। फिर भी एक आध चीज़ तो बनाएंगे ही, मीठे में भी नारियल के सोच रही हूँ बर्फ़ी या लड्डू बनाऊँगी। और बस ये रेडी हो गए। और करारा करारा से सेकना, कच्चा ना रहे, बहुत तेज़ आंच में नहीं, एक जैसी ही सिकें। झाग जैसे शांत हो जाती है तो समझ जाना कि फिर वो निकालना है बाहर तेल से। और एकदम ड्राई रहती हैं, ऑयल बिल्कुल भी सोक नहीं करती हैं। जैसे मैंने छन्नी में रखा और नीचे एक बर्तन था उसमें ज़रा भी ऑयल नहीं है, मतलब ये तेल सोक नहीं करती हैं। और शुभम को तो बहुत पसंद है चकली, वो बिना सीज़न के बिना दिवाली के ही बीच बीच में उसकी फरमाइश चलती रहती है, और मम्मा चकली बना दो, फिर उसके लिए फिर वही करना पड़ता है कि थोड़ी थोड़ी सी बनाओ। और बस अब लास्ट में मैं बना रही हूँ रोटियाँ, वो मैंने ठंडा होने के लिए रखा है जाली में। जब चकली पूरी अच्छी ठंडी हो जाए तभी आप कंटेनर में भर के रखना, क्योंकि अगर आपने गरम गरम में भर के रख दिया तो वो क्रंची भी रहेंगी ना, तब भी वो डब्बे में रखने की वजह से फिर भाप में वो सॉफ्ट हो जाती हैं। तो इसलिए पहले वो अच्छी ठंडी हो जाए। मठरी हो, चकली हो, जो भी आप ऐसे snacks बनाएंगे ना इन दिनों दिवाली में, बीच का मौसम होता है ना गर्म होता है ना ठंडा, तो वो ना थोड़ा टाइम लेती हैं चीज़ें ठंडा होने में।
और इतनी देर में चावल भी रेडी हो चुके हैं, रोटियाँ भी सिक गई हैं और आज हमारी ये दाल की मंगौड़ियों की सब्ज़ी है। तो प्लेटिंग करते हैं, काफ़ी सिंपल है लेकिन टेस्टी थाली है, <laughs> प्लेन राइस है और ये पकौड़े की सब्ज़ी और मूली की सैलड है, चकली है, चपाती। हमारे बांदा में तो मतलब मिलती थी ये मंगौड़े की सब्ज़ी, रस्से वाले मंगौड़े बोलते हैं मूंग की दाल के, बहुत टेस्टी लगती है। वो रेसिपी मैंने शेयर की थी एक बार, काफ़ी वो हिट हुई थी वो रेसिपी, लोगों ने बहुत पसंद किया था मूंग दाल मंगौड़े की सब्ज़ी। ऐसे ही आज बनी है मसूर दाल मंगौड़े की सब्ज़ी। ये बहुत करारी हैं और बहुत जब अच्छे से ठंडी हो गई हैं फिर किसी भी ड्राई कंटेनर में भर के स्टोर कर लो। निकल आए हमारे diwalisnacks कंटेनर। <laughs> इनमें ही मैं लास्ट टाइम भी मुझे याद है सारे कंटेनर्स अलग-अलग वैरायटी फुल बनाई गई थी ना। तो बस सब ऐसे ही थोड़ा-थोड़ा नाश्ता बनेगा। आप लोग क्या-क्या बना रहे हो मुझे ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हाँ यार, मीठे में क्या बनाया जाए, ज़्यादा कोई मीठा खाता नहीं है। नारियल का सोच रही थी और थोड़ी सी गुजिया सोच रही हूँ बनाऊँगी, मठरी और सेव, और क्या बनाऊँ। चूड़ा तो बनेगा बनेगा, शुभी आ जाए उसका इंतज़ार कर रही हूँ मैं कि फिर उसको हॉस्टल में जो जो ले जाना है उसके हिसाब से मैं बनाऊँगी फिर। Bye bye.